State Private Universities पर क्लिक करने के बाद में जाए उत्राखंड में सारे States के नाम यहाँ पर आपके सामने खुल गई होंगे इंटरफेस में उत्राखंड पर आप क्लिक कीजिए जैसे ही आप उत्राखंड पर क्लिक करते हैं सभी उत्राखंड में चलती है टोटल 21 प्राइवेट उनिवर्सटी जो NIRF की जो रैंकिंग है वो सिर्फ 100 तक की रैंकिंग डली हुई है आप 2022 में भी अगर आप जाओगे तो 2022 की जवाब लिश्ट देखोगे तो वहाँ पर भी जो 100 की लिस्ट है वहाँ पर इस उनिवर्सटी के नाम आएगा नहीं दोस्तों हाला कि जितनी भी online universities चलती है जो online courses करवाती है साथ मही distance education में बहुत सारी universities admission लेती है डिपेंड करता है कि NIRF में ranking उस university की क्या है अगर university below 100 है मतलब की under 100 अगर ranking आती है NIRF की तो NIRF के इसाब से वो university online courses अपने चला सकती है और साथ में एक distance education को university चला रही है तो मतलब की यह कि अभी NIRF की ranking उनके पास नहीं है even NEC का जो grade मिलता है A plus का वो भी उनके पास नहीं है या फिर अगर है तो NIRF उनके पास अभी नहीं है ऐसे बहुत सारे सवाल आपके दिलों में होते हैं बट मैं आपको बताओं कई सारी ऐसी universities जो अच्छी universities हैं जो कि करवाती है online courses online courses में हलाकि different तरह courses होते हैं से BBA कर सकते हो, BCA कर सकते हो, MBA कर सकते हो, MCA और BAB और भी ऐसे कई सारे courses जो आप online mode पर कर सकते हैं जिसमें कि आप online ही exams देंगे, online admission लेंगे साथ में ही study भी आप online करेंगे ऐसी कई सारी चीज़े जो online benefits आपको मिलते हैं उत्रांचल University के दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं अपनी इस वीडियो में उत्रांचल University के बारे में दोस्तों आप लोगों कई सारे हमारे पास messages आए WhatsApp भी आए और साथ में पिछले हमारे वीडियो में जो आपने कमेंट किये कि उत्रांचल University पर हम एक वीडियो बनाएं कि उनिवस्ती UGC पर कहां रेंक करती है ऐसे कई सारे सवाल जो आपने हमसे पूछे थे आज उन सभी पर डिसकस करेंगे अपनी इस वीडियो के माद्दिया हमसे ज़्यादा कुछ जानने के लिए उत्रांचल University के बारे में दोस्तों बने रहे हमारे इस वीडियो साथ नमस्का दोस्तों फिर एक बार आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है Counseling India और मेरा नाम है विरिंदे वर्मा जैसे आप सभी जानते हैं हम देश विदेश की universities, colleges उनके courses को explore and review करते हैं और आपको पताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाते हैं दोस्तों उत्रांचल University को जानने से पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि University चाहे कोई भी हो कोई भी university जब बनती है सबसे पहले UGC का approval लेती है UGC पर list होने के बाद में मतलब UGC पर जब university का नाम आ जाता है उसके बाद कई सारे courses वो university चलाना शुरू कर देती है जैसे सभी तरह के certificate, diploma, UGPG program साथ में research भी आप कैसे check करेंगे UGC पर इस university को सबसे पहले दोस्तों आपको UGC की website पर जाना होगा www.ugc.ac.in जैसे ही आप UGC की website खोलते हैं UGC की website खुलने के बाद में टैप बना है universities का universities पर आप जाएंगे तो यहाँ state private universities पर आप क्लिक करेंगे state private universities पर क्लिक करने के बाद में जाए उत्राखंड में सारे states के नाम यहाँ पर आपके सामने खुल गई होंगे इंटरफेस में उत्राखंड पर आप क्लिक कीजिए जैसे ही आप उत्राखंड पर क्लिक करते हैं सभी universities जो उत्राखंड में चलती है total 21 private universities सभी 21 universities के नाम यहाँ पर आजाएंगे और इसमें आप चेक करते हैं 21 नंबर पर सबसे लास्त में उत्राखंड उनिवर्सटी लिखा हुआ है और उत्राखंड उनिवर्सटी की जो ओफिशल वेबसाइट है www.uudoon.in www.un.in यह है उनिवर्सटी की ओफिशल वेबसाइट और उनिवर्सटी जो उत्राखंड चली उनिवर्सटी उसकी वेबसाइट के बाद में आप यह समझेए कि उनिवर्सटी 2013 में बनी है 15 फरवरी 2013 से उनिवर्सटी एडमिशन्स ले रही है देखा जाए लगबग 10 से 11 साल इस उनिवर्सटी को हो चुके है एडमिशन लेते होगे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर डिटेल्स खुल जाएगी वीसी सहाब की रेजिस्टर सहाब की और उनिवर्सटी की जो जर्नल इंफोर्मिशन्स होती है वो सब वीसी सहाब कोन है इस उनिवर्सटी के प्रोफेसर डॉक्टर धरम बुद्धी और साथ में ही उनका फोन नंबर भी मैंचन है मेल आइडी भी मैंचन है अगर आप कोई वी ऐसा काम होता है जो उनिवर्सटी के स्टाफ नई सुनरा आपकी बातों को तो सीधा आप इन से अकॉंटेट कर सकते हैं साथ में एगर हम रेजिस्टा इंफोर्मिशन की बात करें मिस्टर S.C. शर्मा यह हैं उनिवर्सटी के रेजिस्टार उनका फोन नंबर उनकी मेल आइडी भी यहाँ पर मेंशन हैं यहां से आप डिटेल्स देख सकते हैं अगर हम बात करें दोस्तो NIRF की तो NIRF की रेंकिंग में अंडर हंडेट की बात करें तो यहाँ पर आप देख नहीं पाओगे इसकी जो रेंक है क्योंकि जो NIRF की जो रेंकिंग है वो सिर्फ 100 तक की रेंकिंग डेली हुई है अब 2022 में भी अगर आप जाओगे तो 2022 की जवाब लिस्ट देखोगे तो वहाँ पर भी जो 100 की लिस्ट है वहाँ पर इस युनिवस्टी के नाम आएगा नहीं पर मैं आपको बता दूँ क्योंकि युनिवस्टी नैक A-plus है इसलिए युनिवस्टी ऑनलाइन सभी कोर्से चला सकती है बिल्कुल भी घबराने की ज़रूवत आपको नहीं है ऑनलाइन एजुकेशन बारे में कोई भी आपके डाउट है इस युनिवस्टी के बारे में कुछ भी आप जानना चाते हैं कमेंट बक्स अपने सवाल पूछें हम उन टॉपिक्स को कलियर जरू करेंगे वीडियो लेकर आएंगे ताकि सभी तरह के डाउट्स आपके हम कलियर कर सकें दोस्तों अमीद करता हूँ उतरांचल युनिवस्टी पर हमने जो ये वीडियो बनाया आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो आज का वीडियो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दे कि इसी तरह की जो एजुकेशनल वीडियो हम आपके लेकर आते हैं वो आप तक पहुच सके सबसे पहले बहुत बहुत शुक्या दोसे निवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने जाने के लिए